खीरा ना खाने वाले ये जानकारी जरूर सुनें. खीरे के ऐसे ऐसे फाइदे हैं कि आप सोच नहीं सकते. आज हम आपको खीरे खाने के कुछ फाइदों के बारे में बताएंगे. गर्मियों में खीरा खाने से सेहत को मिलते हैं ये गजब के फाइदे. नमबर एक, खीरा जोडों के दर्द में बहुत ज्यादा फाइदे मंद होता है खीरे का रस पीने से जोडों के दर्द और सूजन दोनों को कत्म करने में मदद मिलती है आधे खीरे के रस में एक चम्मच शहद मिलाकर पीने से गठिया आर्थराइटिस, घुटनों का दर्द, जोडों के दर्द में जबरदस्ट फाइदा मिलता है नमबर दो, खीरा वजन भी कम करता है जो लोग अपना वजन घटाना चाहते हैं, वे सूप और सलाद में खीरा का सेवन करें क्योंकि खीरा में जल की मात्रा ज्यादा होती है, जबकी कैलोरी नहीं इसलिए यह जल्दी पेट को त्रिप्ट करती है, जिससे वजन बहुत ही तेजी से घटने लगता है नमबर 3, खीरे के रसका सेवन यूरिक ऐसेड बढ़ने की समस्या को कतम करने के लिए बहुत ही कारगर होता है क्योंकि खीरे के रसके सेवन से शरीर से विशैले पदार्थों को बहार निकालने में मदद मिलती है नमबर 4, विटामिन C और फोलिक एसिड से भरपूर खीरे का फेस मास्क महीन रेखाओं और जुर्रियों वाली तवचा पर बहतरीन काम करता है यह उम्र बढ़ने की प्रक्रिया को धीमा कर देता है और तवचा में कसाब लाता है नमबर 5, खीरे की सबसे बड़ी खासियत है कि इसमें 80 प्रतिशत पानी होता है खीरा प्यास बुझाता है और शरीर में पानी की कमी को पूरा करता है खीरा खाने के बाद शरीर को परियाप्त मात्रा में पानी मिल जाता है 6. खीरा खाने से दिल की जलन कम होती है यह शरीर के जहरीले तत्वों को बाहर निकलने में मदद करता है इसके अलावा यह आंतों की भी बखुबी सफाई करता है 7. खीरा में फाइबर होते हैं जो खाना पचाने में मददगार होते हैं आप कब्स से परेशान हैं, तो रोजाना खीरा खाएं। यह कब्स के लिए कारगर दवाई है। नमबर आठ खीरा का यह गुण आपको चौका देगा। जी हाँ, खीरा कैंसर से लड़ता है। खीरा खाने से कैंसर होने की आशंका कम होती है। नमबर नौ, खीरे में मौजूद तत्व सीलिशिया बालों और नाखुनों में चमक लाता है और इन्हें मजबूत करता है। सलफर और सीलिशिया के कारण बाल तेजी से बढ़ते हैं। नमबर दस मधुमेह के मरीजों को भूख से थोड़ा कम तथा हलका भोजन लेने की सलाह दी जाती है। ऐसे में बार-बार भूख महसूस होती है। इस स्थिती में खीरा खाकर भूख मिटाना चाहिए। नमबर ग्यारह खीरे में मौजूध मैगनीशियम और पोटेशियम जैसे पोशक तत्व ब्लड प्रेशर को कंट्रोल रखने में मदद करते हैं। अगर आप खीरा का इस्तिमाल अपने स्कीन केर रूटीन में करते हैं, तो तवचा संबंधी सारी समस्याएं धीरे-धीरे कम होंगी यदि आप भी pimples से परेशान हैं तो खीरा आपके लिए फाइदेमंद है खीरे का रस अपने पूरे चहरे पर लगाएं कुछ देर लगा छोड़ दें फिर थंडे पानी से चहरा धो लें तो दोस्तों खीरा कई अन्मोल गुनों का खजाना है आप इसको रोजाना जरूर खाएए और अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है तो हमारे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें धन्यवाद